बिहार में जब सबसे अनोखे राज्य की प्रतियोगिता होगी तो गोपालगंज उसमें सबसे अव्वल आएगा। ऐसा हम इसीलिए कह रहे हैं क्योंकि बिहार के गोपालगंज से आए दिन अजीबोगरीब मामले सामने आते ही रहते हैं। मामला खाने को लेकर हो या फिर पीने को लेकर, इनके अनोखे करतूत आपको ये सोचने को मजबूर कर देंगे कि आखिर ऐसा गोपालगंज में ही क्यों होता है। ताजा मामला ये है कि गोपालगंज के एक घर की रसोई में खाने की जगह पीने का खास व्यवस्था किया गया था। रसोई में खाना पकाने की जगह शराब तैयार की जा रही थी। आमतौर पर रसोई में खाना पकाया जाता है, लेकिन ये गोपालगंज है, यहाँ रसोई में शराब तैयार किया जा रहा था, जिसकी पोल उसी घर की बहू ने खोला है और अपनी लिकर क्वीन सास का काले कारनामे से पर्दाफाश किया है। बाकी अब नमस्कार, आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मैं आपके साथ वंदना, कैमरा पर्सन ओम प्रकाश के साथ। बिहार में शराबबंदी है और अब छह साल इसको पूरे होने को है। साल 2016 में बिहार के मद्य निषेध और उत्पाद अधिनियम के तहत शराब के सेवन और बिक्री दोनों पर कानूनी तरीके से बैन लगा दिया गया था, लेकिन शराबबंदी के बावजूद भी राज्य में बहुत से लोग शराब बेचने, पीने और अवैध शराब बनाने के कामों में लगे हुए हैं और पुलिस उन्हें गिरफ्तार करके जेल भेजती रहती है। तो कभी अवैध शराब तस्करी में पुलिस खुद ही लिप्त होते हुए नजर आती है। लेकिन इस बार मामला थोड़ा अजीब है और अजीब होना वाजिब भी है, क्योंकि मामला गोपालगंज का है और जहां, अ, सास से बहू और साजिश नहीं बल्कि सास बहू और शराब की कहानी निकलकर सामने आ रही है। बता दें, आज तक आपने सास बहू और उनके बीच छोटे मोटे नोक झोंक देखी होगी, लेकिन ये गोपालगंज की खबर है तो इतना सरल तरीके से तो कुछ होगा नहीं। मामला आपको बताएं तो एक बहू ने अपनी सास को लेकर इतना बड़ा खुलासा किया है, वो भी शराब के मामले में, जिसके बाद हर ओर बस उन्हीं सास बहू और शराब की चर्चा होने लगी है। बहू ने बिहार को शराब मुक्त बनाने की एक सराहनीय कदम भी उठाया है, जिसके तहत अपने घर में बने शराब फैक्ट्री और उसकी मालकिन यानी कि अपनी सास का पर्दाफाश किया है और पुलिस के हाथों उसको गिरफ्तार भी करवाया है। बता दें, शराब तस्करी में शामिल गोपालगंज के माझागढ़ क्षेत्र के फुलवरिया गांव में ये दोनों सास और बहू रहती हैं। बहू ने शराब तस्करी में शामिल अपनी सास को लेकर जो खुलासा किया है, उसमें ये साफ नजर आ रहा है कि शराब तस्करी में वो इतना ज्यादा लीन हो गई थी कि उसे अपनी गलती का एहसास तो दूर, ऐसे कारनामे वो करने लगी थी जिसका अंदाजा भी कोई नहीं लगा सकता। पुलिस की टीम ने जब सारा घर खंगाल डाला तो घर के शौचालय टंकी के पास से शराब की बनी टंकी मिली और शराब बनाने का सामान भी छिपाया गया था, जिसे पुलिस ने ध्वस्त कर डाला है। इतना ही नहीं बल्कि घर के किचन में जहां खाने की चीजें होती हैं, वहां खाना के बजाय पीने का भंडारा था। किचन में खाना बनाने की बजाय अवैध शराब बनाया जा रहा था। जी हां, गांव में रहने वाले हरिशंकर पासी की पत्नी शारदा देवी इस शराब के अवैध धंधे में शामिल थी।
वो बड़े शातिर दिमाग से शराब बनाती थी, जिसकी सूचना मिलने पर पुलिस ने छापा मारा। पुलिस की टीम ने घर के शौचालय टंकी के पास जमीन के अंदर शराब की टंकी का खुलासा करने के बाद उसे तोड़ डाला है, जिसके बाद पुलिस टीम घर के अंदर बनी Kitchen में पहुंची, जहां शराब की फैक्ट्री चलाने के लिए रखे गए गैस, चूल्हा, शराब बनाने के लिए बाकी यंत्र, केमिकल और भी कई अवैध चीजें जब्त की गई हैं। जी हां, कार्रवाई के दौरान घर से बावन लीटर देसी शराब और बयालीस लीटर वैसी शराब जब्त की गई है, जो कि अभी बनकर तैयार ही नहीं हुई थी। आधे निर्माण में ही पुलिस ने धावा बोल दिया और शराब के साथ शराब तस्करी में शामिल महिला शारदा देवी को भी गिरफ्तार किया है, जिसके बाद अब पुलिस इस शराब तस्करों के लिंक का पता लगाने की कोशिश कर रही है और साथ ही ये जानकारी भी ले रही है कि महिला के पास आखिर शराब निर्माण के लिए शराब उपकरण कैसे पहुंच रहे थे और कौन ये सब कार्य में शामिल था। बाकी और भी इससे जुड़े जो भी लिंक्स हैं इस महिला से जुड़े, उसको भी खंगाला जा रहा है। और साथ ही हम आपको बता दें कि जब शराबबंदी हुई थी तो नीतीश कुमार ने यह ऐलान किया था कि शराबबंदी महिलाओं के हित में हो रही है, यानी कि शराबबंदी से सबसे ज्यादा अगर किसी को फायदा होगा तो वो महिलाओं को होगा, क्योंकि महिलाओं के जो पति हैं वो जो शराबी हैं वो शाम को शराब पीकर आते हैं और अपनी पत्नी के साथ मारपीट करते हैं, जिससे उनको प्रताड़ना झेलना पड़ता है। और यही वजह है कि समाज सुधार यात्रा के दौरान भी नीतीश जी ये ऐलान करते हुए नजर आते हैं कि महिलाओं को भी शराबबंदी को सफल बनाने में आगे आना होगा, तभी जाकर ये शराबबंदी सफल हो पाएगी, क्योंकि उनके प्रशासन तो वैसे भी लाचार हो चुकी है, वो कुछ कर नहीं पा रही है। यही वजह है कि उनको कभी हेलीकॉप्टर, कभी ड्रोन, तो कभी कुत्ते को लाना पड़ रहा है। लेकिन इसी बीच उन्होंने महिलाओं को भी ये कहा था कि आप लोगों को भी साथ देने की जरूरत है, क्योंकि आपके हित में ही ये फैसला लिया जा रहा है। लेकिन अब एक तरफ जहां महिलाओं के हित में दो हज़ार सोलह से शराबबंदी की गई है, खैर वो अलग बात है कि बिहार में शराबबंदी बिल्कुल भी नहीं है, शराबबंदी के नाम पर इस नियमों का धज्जियां उड़ाया जाता है। तो वहीं दूसरी ओर जो गोपालगंज से अभी खबर हमने आपको बताया, उसमें महिला ही तस्कर के रूप में शामिल होकर शराब बना रही है और शराब को अलग-अलग जगह उसके ठिकानों पर भेजा जा रहा है। ऐसे में आप इस पूरे मामले को लेकर क्या कुछ अपनी राय रखना चाहते हैं वो भी बताएं और साथ ही इस वीडियो को साझा भी करें ताकि लोगों को भी पता चल सके कि किस तरीके से शराब तस्करी की जा रही है, क्या वो पुरुष हो या फिर महिलाएं भी क्यों ना हो, सब के सब मिले हैं। अब इसका कारण क्या है, कारण उनकी गरीबी है, बेरोजगारी है या फिर क्या वजह है, ये सिर्फ वही बता सकते हैं, क्योंकि बिहार में गरीबी भी उसी तरह है, बेरोजगारी भी वही की वही है। और साथ ही अगर महिलाओं की बात करें तो महिलाओं को भी मारा पीटा धमकाया जाता है, तो कोई भी वजह हो सकती है जिस कारणवश वो महिला शराब तस्करी पे उतारू हो गई और शराब का धंधा करने लगी। आपकी क्या राय है जरूर बताएं और बाकी अन्य खबरों को जानने के लिए देखते रहे Janta Junction. धन्यवाद।